हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Scholarship के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है UP Scholarship आपकी 28 दिसंबर यानी कि कल से आने वाली थी। तो उसी से संबंधित मेरे पास काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट्स कर रहे हैं, क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ, यानी कि आपको एक काम करना है UP Scholarship का बेनिफिट लेने के लिए। अगर आप लोग ये काम नहीं करते तो अगर आपकी ट्रांजैक्शन होती भी है, यानी कि डिपार्टमेंट अगर आपका UP Scholarship का अमाउंट भेजता भी है तो भी आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो फेल हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे, आपको बताएंगे आपको क्या काम करना है। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। अगर आप लोगों ने UP Scholarship का फॉर्म फिल किया है और आप लोग अपने UP Scholarship के अमाउंट का वेट कर रहे हैं, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लिए। उससे फायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग अपना UP Scholarship का जो प्रॉपर स्टेटस है वो कहां से चेक कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या काम करना है, क्योंकि पिछले साल काफ़ी ज़्यादा छात्रों के मेरे पास कमेंट्स आए थे, मैसेजेस आए थे इंस्टाग्राम पर। उन्होंने बताया था कि हमारा जो अमाउंट था वो डिपार्टमेंट ने तो भेजा था, मगर हमारी जो ट्रांजैक्शन थी वो फेल हो गई। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि वो गलती आपको नहीं करनी इस साल, ठीक है। उससे पहले हम जान लेते हैं कि आप लोग अपना स्टेटस, अपना करेक्शन कहाँ से कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और वहाँ पे आपको सर्च कर लेना है सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउजर पर भी सर्च कर सकते हैं सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली नीचे आना है। जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग चेक UP Scholarship Status 2022-23 का एक ऑप्शन देख सकते हैं। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पर आ जाएंगे जहाँ पे आप लोग 7 से 8 लिंक्स देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग अपना UP Scholarship का pre matric, post matric and other than inter का जो स्टेटस है वो देख सकते हैं। प्लस यहाँ से आप लोग अपना फॉर्म में करेक्शन भी कर सकेंगे जैसे ही लिंक जनरेट हो जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या काम करना है। तो यहाँ पे उसके लिए हम सबसे पहले scholarship की Official Website scholarship dot U P dot G O V dot in पर आ जाते हैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या काम करना है, यानी कि गवर्नमेंट ने जो scholarship की वेबसाइट है उस पर भी मेंशन कर दिया है, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक लाइन चल रही है, समस्त छात्र छात्राएं जिन्होंने अभी तक अपने बैंक खाते में आधार सीडिंग नहीं कराया है, तत्काल अपने संचालित बैंक खाते में आधार सीडिंग करा लें। यानी कि आपको अपनी आधार सीडिंग करा लेनी है। आप अपनी बैंक की ब्रांच में जाइए और जो भी वहाँ पे मैनेजर है या फिर जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, जो भी कर्मचारी हैं वहाँ पे, आप लोग उनसे अपनी आधार सीडिंग करा ली। उसके लिए वो आप लोग आप लोगों का आधार कार्ड या और या फिर आपका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है उससे स्कैन करके आपकी आधार सीडिंग कर देंगे, केवाईसी आपकी अपडेट कर देंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि अपनी जो बैंक है, जो भी आपकी ब्रांच है उसमें जाइए और उनसे अपना आधार कार्ड अपडेट कराइए, केवाईसी अपडेट कराइए और उनसे कहिए कि भाई जो मोबाइल नंबर और उसमें लिंक नहीं है तो मोबाइल नंबर भी लिंक करा लीजिए जो आपका आधार कार्ड में लिंक है।
ताकि जब डिपार्टमेंट, scholarship डिपार्टमेंट आपका जो पैसा है scholarship का वो भेजे तो उसकी जो ट्रांजैक्शन है वो फेल नहीं होनी चाहिए। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि जो आपका पेमेंट होता है वो आधार कार्ड के जो मोबाइल नंबर होता है उसमें जो मोबाइल नंबर लिंक होता है उसके थ्रू करता है, ठीक है। यानी कि जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा अकाउंट में उसी में आपका पैसा जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बहुत सी बार क्या होता है, छात्र ने 3 से 4 साल पहले, 5 साल पहले कोई अकाउंट खुलाया होता है, उसमें अपना जो प्रेजेंट में जो आधार कार्ड से लिंक है मोबाइल नंबर, वो लिंक उसमें करा देते हैं मोबाइल नंबर, और जब डिपार्टमेंट पैसा भेजता है तो वो उसी 5 से 6 साल पुराने अकाउंट में पैसा आता है जो कि ब्लॉक हो गया होता है, जिसमें ट्रांजैक्शन ना होने की वजह से वो अकाउंट बंद कर दिया जाता है और फिर ट्रांजैक्शन फेल हो जाती है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। पिछले साल बहुत ज़्यादा छात्रों की 50,000, 60,000 रुपये, 80,000 रुपये और 10-20 हज़ार रुपये की तो बहुत ट्रांजैक्शन थी वो फेल हुई थी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि कोई भी आपका जो अकाउंट है वो इनएक्टिव कंडीशन में नहीं होना चाहिए, एक्टिव कंडीशन में होना चाहिए। केवाईसी उसमें अपडेट होनी चाहिए, मोबाइल नंबर उसमें लिंक होना चाहिए। अगर आपका ये सब सही है तो आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो फेल नहीं होने की। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और ये चीज़ scholarship की Official Website पर भी दे रखी है। तो आज ही ये काम करिए, अपना जो अकाउंट है वो बिल्कुल एक्टिवेट रखिए ताकि किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो। सो गाइस, आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन से दबा दिएगा। Thank you friends, have a nice day.